नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel civil execution में। और दोस्तों, आजकल में सबसे बड़ी बात क्या होती है कि जब आप अपना घर बनाने जाते हैं तो होता क्या है कि मिस्त्री और ठेकेदार के ऊपर प्रॉपरली डिपेंड होते हैं। और दूसरी सबसे बड़ी बात, आजकल का जो ट्रेंड है पाँच इंच की वॉल का, कि जब आप कॉर्नर की ब्रिक स्टार्ट करते हैं, जहाँ से दूसरा रद्दा स्टार्ट होता है आपका, वहाँ पर आपको टुकड़ा यूज करना पड़ता है, सबसे जो पहला रद्दा है। अब ये टुकड़ा क्यों यूज करना है दोस्तों, इसमें भी दो गलतियां होती हैं। पहला, आपका टुकड़ा सही होना चाहिए, जैसे ये बेकार है फिर इसको चेंज किया जा रहा है। सेकंड जो चीज आती है कि टुकड़ा यूज करने से आपका जो ब्रिक वर्क का ज्वाइंट है वो प्रॉपर एक लाइन में नहीं होना चाहिए। एक लाइन में होने से आपकी ब्रिक वर्क कमजोर होगी और जो ज्वाइंट के बीच का जो गैप होगा वो कम से कम एक छोटी उंगली के बराबर होगा। थर्ड जो सबसे बड़ी बात आती है कि ज़्यादातर केस में ब्रिक वर्क साहुल में नहीं मिलते, मतलब हर एक ब्रिक जो है आपका एक प्लम्ब में नहीं मिलता है, जो कि मिलाने के लिए आप मिस्त्री या ठेकेदार को डायरेक्टली इंस्ट्रक्ट कर दें कि इस तरह से सारे ब्रिक वर्क की साहुल चेक करनी है। अब यहाँ ब्रिक वर्क करने के साथ साथ और भी चीज़ें आपको ध्यान देनी है कि जैसे देखिए यहाँ पे जो मसाला एक इकट्ठा किया हुआ है बोरी पे, इसको किस तरह से अपलिफ्ट किया जाएगा और अपलिफ्ट करने के साथ साथ इसको रीयूज आप कैसे करेंगे। तो इससे क्या फ़ायदा होगा कि पैसा ज़्यादा वेस्ट नहीं होगा, मटेरियल भी ज़्यादा वेस्ट नहीं होंगे। जैसे इनको फिर से उठा के आप मोर्टार को यूज कर सकते हैं। देखिए बंड बना के आपने जो पानी भरा है छत की क्यूरिंग के लिए पूरा आपको पानी लबालब फुल होना चाहिए। आपको कम से कम एक इंची तो ज़रूर आप पानी हमेशा रखें, यदि ख़त्म हो जाए तो फिर दोबारा भरें। अब साथ ही साथ आप ब्रिक भी इसमें भिगा सकते हैं, दोनों फायदे आपको हो सकते हैं। जो ज्वाइंट छूटना चाहिए कम से कम आधा ईंट ज़रूर होना चाहिए। ज़्यादातर गलतियां कहाँ होती हैं कि आधा ईंट छोड़ते नहीं। जैसे ये देखिए, आप छोटा वाला देखें तो ये केवल चार इंच है, मीन्स ये क्या होगा कि ये यहाँ पे केवल सपोर्ट के लिए दिया गया है दोस्तों, इसको निकाल दिया जाएगा। अब यहाँ से आप इस ढाड़े को यदि आप नापेंगे, जो बड़ा वाला ढाड़ा है, तो आपका कितना आता है देखिए, लगभग पाँच इंची से थोड़ा ज़्यादा आ रहा है, मीन्स आधे ईंट के बराबर। अब आधे ईंट के बराबर आपको हंड्रेड परसेंट है कि छोड़ना ही छोड़ना है। अब ये नहीं छोड़ेंगे तो आपका ज्वाइंट हमेशा कमज़ोर रहेगा।
बीम का दो छड़ है वो बिल्कुल बाहर हो चुका है और दो छड़ अंदर है कॉलम के, जबकि चारों छड़ बीम का कॉलम के अंदर होना चाहिए। बीम का जितना भी छड़ है कॉलम के अंदर रहने से बॉन्डिंग अच्छी बनती है। सेकंड बात, यहाँ छड़ सीधा हो गया है, जबकि इसको आपको मोड़ के एक दूसरे को बांध करना जरूरी है कॉलम के लास्ट छोर पे। थर्ड बात जो आती है कि जब इस तरह की आप काम करते हैं तो आपकी मिस्त्री से क्या गलतियां होती है। देखिए कैसे यहाँ पे हॉलो हो चुका है, मीन्स खोखला हो गया है कंक्रीट, जिसको जब आप कंक्रीटिंग करने जाएंगे तो प्रॉपर तरीके से, बढ़िया तरीके से यहाँ कंक्रीट नहीं भरती है और ये ज्वाइंट आपका कमजोर हो जाता है। कि जब मसाला जब आप बनाते हैं तो आपको मसाला उतना ही बनाना है जितना आप एक घंटे के अंदर अंदर यूज कर सकें। जैसे मान लीजिए आपको तीन या चार कॉलम ढलाई करने हैं तो चार कॉलम का उतना ही मसाला बनाएं कि चारों कॉलम एक घंटे के अंदर अंदर आप कास्ट कर दें। शटरिंग या फिर कंक्रीट जब करते हैं कॉलम के पास तो आप ऊपर में मटेरियल कुछ रखते हैं। अब मटेरियल रखने के साथ होता क्या है, वो नीचे गिर जाता है जब आप कंक्रीट करते हैं तो, और नीचे आके फंस जाता है। अब बात आती है ईंट क्यों फंसाता है। लोग ज़्यादातर क्या करते हैं कि कवर ब्लॉक ईंट का लगाते हैं, और कवर ब्लॉक जब ईंट का लगाते हैं और जब कंक्रीटिंग होती है तो वाइब्रेशन की वजह से ईंट फिर नीचे आता है और नीचे आके यहाँ पे फंस जाता है, या फिर यहाँ फंसता है या कहीं और भी। तो इस तरह का जब ईंट आएगा और कंक्रीट दोनों की जो मजबूती है वो अलग-अलग होती है, जिससे आपकी कॉलम की स्ट्रेंथ जो है वो बहुत कम हो जाएगी। मीन्स अब कवर ब्लॉक देखिए जैसे इस तरह का भी बनता है, जिसमें तार भी आप फंसा सकते हैं, बर्फी टाइप का आप सर्कुलर भी बना सकते हैं, मीन्स गोल भी बना सकते हैं। चालीस एम एम थिकनेस का मसाला पूरा फैला दिया और उसमें दो तार फिर फंसा दिए, तो तार क्या होगा कि आपका जब कॉलम के वर्टिकल छड़ में मीन्स जो खड़ी छड़ होती है उसमें आपको बांधने के काम आएगा और ये खिसकेगा भी नहीं जब आप शटरिंग लगाएंगे तो।
कॉलम में आपको हैसन क्लॉथ लगाना बहुत ज़रूरी है। जैसे बाकी दो देखिए कपड़े से ढके हुए हैं और इसमें बिल्कुल है नहीं। अब ये कपड़े से ढकने से आपको फ़ायदा क्या है कि जैसे ये कपड़ा लपेटा हुआ है, प्लेन सरफेस पे क्या होगा कि जब आप पानी मारेंगे तो ये कॉलम से सीधे नीचे लुढ़क के चलाएगा, लेकिन जब कपड़ा आपने चारों तरफ लपेटा होगा तो कपड़ा क्या करता है, नमी को बरकरार रखता है। मीन्स आपकी जो ढलाई में से जो नमी है वो बाहर नहीं जाने देता, कंटिन्यू गीला रखता है। यहाँ देखिए बिल्कुल प्लेन है और अभी जस्ट आपने पीछे देखा जो कि यहाँ पे हैकिंग की जा रही है। अब ये क्यों की जा रही है दोस्तों, इसके लिए सबसे बड़ा जो इम्पोर्टेंट जो टेक्निकल बात है कि जब भी आप ब्रिक वर्क करते हैं ना कॉलम के पास, तो आपको इस तरह की हैकिंग करनी बहुत ज़रूरी है। करना कैसे है, जितना आप ब्रिक वर्क कर रहे हैं उतना करना है, और गड्ढा जो होगा वो गड्ढा लगभग 10 एम एम तक नहीं पहुंच पा रहे हैं तो 5-6 एम एम जरूर रखें, और पूरी दीवार की लंबाई में जैसे यहाँ देख सकते हैं आप कि किस तरह से किया हुआ है। और यदि आपके पास 9 इंच की दीवार है तो आप पूरे कॉलम को हैक करें और इस तरह से आपको तोड़ना पड़ेगा, मीन्स हल्का हल्का गड्ढा करना पड़ेगा। स्लरी बनाने के बाद आपको कॉलम में उतना ही यूज करना है जितना कि आप एक दिन में ब्रिक वर्क कर पाएँ या एक घंटे में ब्रिक वर्क कर पाएँ। एक घंटे में जितना आप यूज करेंगे उतना ही करना है। अब इसमें पानी देखिए कितना मिलाना था स्लरी में, जैसे देखिए ये केवल गोंद टाइप का हो रहा है, जैसे पीओपी लगाते हैं ना घर में, उस तरह से उतना ही पानी मिलाना है। और कॉलम में जहां आपने हैक किया है वहां पे ये चीज़ें ज़रूर लगानी है।
सबसे पहली जो गलती होती है दोस्तों कॉलम के पास होती है कि किस तरह से देखिए कॉलम को कट किया गया है। ये आपको हरगिज नहीं करना है। ये यदि करेंगे तो देखिए सरिया निकल चुकी है। यदि पाइप से कभी भी पानी लीक हुआ या, या पानी का कोई भी अंश लगेगा, आपके छड़ में जंग लग जाएगी और जंग लगने से कॉलम पूरा बेकार हो जाएगा।
दूसरी बात, आप क्या करेंगे इसकी जगह, आप बाहर से पाइप लेके जाइए कॉलम के बाहर बाहर आपको पाइप को ढकना है तो आप ढाई इंच का वहाँ पे ब्रिक वर्क कर दीजिए किचन की स्लैब तक या फिर बाथरूम के टॉप तक, जहाँ तक पाइप आपका लगेगा। वहाँ करने के बाद वो आपका पाइप भी सेफ रहेगा और आपका कॉलम भी मजबूत रहेगा, कॉलम में कोई कटिंग नहीं आएगी। यदि एक इंच का पाइप है तो लगभग आपको 30 से 40 एम एम डीप काटना है, अंदर तक गहरा काटना है। और यदि दो इंच यदि आप चौड़ाई में काटेंगे तो आपका एक इंच का पाइप लगभग आराम से लग जाएगा। इसके लिए आपको प्रॉपर मार्किंग करनी चाहिए पहले ही दीवार पे। मार्किंग करने से फ़ायदा क्या होगा कि आपको ये कंफर्म हो जाएगा कि पाइपलाइन हमको यहीं से ले जानी है। दूसरी बात, जो लाइन आती है, मीन्स जो आपका ऊंचाई है किसी भी लेवल का या फिर आप कहिए किसी भी पाइप का, दोनों रूम में देखिए एक बराबर नहीं होना चाहिए। इससे फ़ायदा क्या होगा आपको कि यदि पाँच इंच की दीवार है, आप यदि एक इंच इधर भी गड्ढा करेंगे, एक इंच उधर भी करेंगे, तो बीच में ज़्यादा जगह नहीं बचेगी और दीवार आपकी उस जगह कमज़ोर हो जाएगी। तो लेवल थोड़ा ऊपर नीचे आपको रखना जरूरी है। तो ये बैक वाले पोर्शन में ही ज़्यादातर घुन लगते हैं, या घुन कहिए या फिर टर्माइट कहिए। अब कहेंगे ये क्यों लगता है, तो बैक वाला पोर्शन ज़्यादातर ये होता है दोस्तों कि नॉर्मल कंडीशन में बैक वाले पोर्शन पूरे नंगे रहते हैं, मीन्स उसमें कोई लेप नहीं होता है, इसलिए। अब आपको करना क्या है, सबसे पहले तो आप देखिए इस तरह का ब्लैक पेंट मंगाइए। ब्लैक पेंट मीन्स ये जो बिटुमिनस ब्लैक पेंट है, और बिटुमिनस ब्लैक पेंट को कम से कम आपको दो कोट जरूर लगाना है। अब कहेंगे खर्चे की बात, तो ये ज़्यादा खर्चे की बात नहीं है दोस्तों। आप यदि एक लीटर भी लेके चले आएंगे तो काफ़ी अच्छे खासे सात आठ फ्रेम में आप इसका कोटिंग कर सकते हैं। अब देखिए जैसे यहाँ पे ये फ्रेम फिक्स करते समय इसमें लगाया जा रहा है, अब चारों तरफ आपको अच्छी तरीके से लगाना है, खासकर जो दीवार का फेस है, क्योंकि बाहर के फेस में तो आप पेंट कर देते हैं, लेकिन जो दीवार का फेस है, जहां मीन्स दीवार में ये फ्रेम फंसेगा, वहां पे इस तरह की आपको बिटुमिनस पेंटिंग करनी बहुत ज़रूरी है। पेंट करने के बाद ही आप एंकर फास्टनर या फिर बाकी चीज़ें जो हैं इसके ऊपर फंसाएं, जो कि दरवाजे में फंसाने के लिए आपको इम्पॉर्टेंट है। अब इससे क्या होगा कि ये आप लकड़ी सालों साल चलती चली जाएगी और बैक से कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, या फिर जो बॉटम फेस होता है फ्रेम का, उसमें भी आपको ये पेंट करना ज़रूरी है। तो इस तरह से आप अपनी लकड़ी को बचा सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, अब मुझे विदा दीजिए।